नमस्कार दोस्तों, आप सभी का एक नई वीडियो में हार्दिक स्वागत है। 2024 में हुई उत्तर प्रदेश पुलिस भर्ती, ठीक है, उसमें पहला शिफ्ट जो हुआ था सत्रह तारीख को, उसमें ये प्रश्न पूछा गया था। तो ये प्रश्न इंपॉर्टेंट है और री एग्जाम जब होगा तो इसी पर बेस्ड आप लोगों को देखने को वहाँ पर प्रश्न मिलेंगे। तो ध्यान रखिएगा कैसे इसे सॉल्व करना है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो देखिए यहाँ पर रोहन और सोहम का वेतन जो है दो अनुपात तीन में दिया गया है। यदि प्रत्येक के वेतन में 2000 की वृद्धि होती है तो नया अनुपात इतना हो जाता है, ठीक है। सोहम का वर्तमान वेतन बताना है। तो यहाँ पर देखिए पहला अनुपात जो दिया गया इनका है, तो अनुपात हम यहाँ पर लिख लेंगे। तो पहला अनुपात है दो अनुपात तीन दिया गया है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर जो दो हज़ार रुपये वृद्धि होने के बाद यहाँ पर अनुपात चेंज हुआ है। दूसरा अनुपात कुछ इस तरीके से लिख लेते हैं, चालीस अनुपात यहाँ पर सत्तावन, ठीक है। तो ये पहला वाला हो गया अनुपात, ये दूसरा अनुपात हो गया 2000 बढ़ने के बाद। कितना रुपया बढ़ा तो आप यहाँ पर लिख देंगे 2000 रुपये बढ़ाए गए हैं प्रत्येक में। तो सभी के वेतन में कितने रुपये बढ़े हैं तो आप बताएंगे 2000। कुछ इस तरीके से इनका अरेंजमेंट करना होता है। ये इनका वर्तमान वेतन है, वेतन का है यहाँ पर अनुपात। उसके बाद यहाँ पर चेंज हुआ जो अनुपात है, ठीक है, तो ये वाला हुआ। तो यहाँ पर क्रॉस मल्टीप्लाई करना होता है, यानी ये हमारा हो गया इनका रोहन का आर से लिख देते हैं, एस मीन्स सोहन, ठीक है। तो आप क्रॉस मल्टीप्लाई इस तरीके से इनको करेंगे, इसको इधर करेंगे तो इनका मल्टीप्लाई करके इस साइड में लिख लेंगे हम। अगर करेंगे इसका तो आ जाएगा 120 इस साइड में। इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो 214 यानी 114 आ जाएगा इसका आंसर। यहाँ पर जो नंबर आया है इसका, इन दोनों के बीच में डिफरेंस कितना है वो लिखना होता है। तो डिफरेंस कितना आ रहा है, छः का डिफरेंस आ रहा है, मैंने यहाँ पर लिख दिया है। कितना डिफरेंस आ रहा है इन दोनों के बीच में, छः। कुछ इस तरीके से सेटअप इनका करना होता है। उसके बाद आप इधर क्रॉस में मल्टीप्लाई करेंगे, इधर की तरफ क्रॉस में मल्टीप्लाई करेंगे, तो यहाँ पर मल्टीप्लाई करेंगे तो आपको मिल जाएगा अस्सी हज़ार, ठीक है, इस साइड में। अगर इस साइड में मल्टीप्लाई करेंगे तो एक सौ एक लाख चौदह हज़ार इस साइड में बनेगा, ठीक है। और इन दोनों का अगर डिफरेंस देखेंगे, इन दोनों का अंतर देखेंगे कितना आ रहा है, तो यहाँ पर चौंतीस हज़ार मिलेगा। कितना मिलेगा तो आप बताएंगे चौंतीस हज़ार। तो ध्यान रखिएगा, अब यहाँ पर ऊपर जितनी यूनिट आई है ये बराबर हो जाएगी इसके नीचे वाले के, तो यहाँ पर चौंतीस हज़ार कुछ इस तरीके से हम लिखेंगे। अब एक यूनिट की बात करेंगे तो यहाँ पर चौंतीस हज़ार को हम डिवाइड करेंगे छः से। अब हमें एक्चुअल में किसका हमें वेतन बताना था, अब डायरेक्ट यहाँ पे काट भी सकते हैं, तो काटेंगे नहीं। तो यहाँ पूछा गया था, यहाँ पूछा गया था सोहम का वर्तमान वेतन, किसका, सोहम का। तो सोहम का अनुपात कितना है, तो सोहम का अनुपात यहाँ पर कितना दिया गया है, तीन। तो यहाँ पर भी देखेंगे पहला वाला रोहन लिखा है, दूसरे नंबर पर सोहम, तो सोहम का अनुपात कितना है, तीन। तो सोहन का वर्तमान वेतन कितना है, सोहम का वर्तमान वेतन क्या है, तो सोहन का वर्तमान, तो यहाँ पर सोहम का जितना भी अनुपात होगा वो अनुपात यहाँ पर रख देंगे, उससे मल्टीप्लाई कर देंगे। अनुपात कितना है यहाँ पर, तीन है, ठीक है। तो तीन अक्कम तीन कट गया, तीन दूना छः कट गया। अब ये ऊपर संख्या कट जाएगी, दो अक्कम दो, यहाँ पर सत्रह आ जाएगा, सत्रह हज़ार, ठीक है, कट गया। तो फाइनल आंसर कितना आ जाएगा इसका, सत्रह हज़ार।
ठीक है, यही इसका राइट आंसर था इसमें। तो ये एक यहाँ पर बेस ये ट्रिक कह सकते हो, ठीक है, शॉर्ट ट्रिक के तरीके से सॉल्व किया गया। इस पर एक विधिवत हम प्रश्न लाएंगे, बहुत सारी प्रैक्टिस कराएंगे, आपके समझ में आ जाएगा कैसे इन्हें सॉल्व किया जाता है। बहुत ही सिंपल तरीका है, बहुत ही आसानी से आप इस तरीके से किसी भी प्रश्न का आंसर निकाल सकते हैं। इस तरीके से अगर पूछा जाता है कहीं पर वैल्यू को बढ़ना या घटाया जाना, ठीक है, फिर वर्तमान पूछे चाहे वृद्धि में पूछे, आप आसानी से निकाल पाएंगे। तो ये प्रश्न देख सकते हैं, कुछ इस तरीके से प्रश्न पूछा गया था। उम्मीद करते हैं कि आप लोगों को यह प्रश्न समझ में आ गया होगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना, शेयर करना।